तो आज हम बात करेंगे Group Theory की डेफिनेशन के बारे में और उसके ऊपर हम एक example लेंगे कि ये हमारा group बना लेता है R+ डॉट, ठीक है। तो सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। जी अगर हमारा कोई नॉन एम्प्टी सेट है, जी हमारा सेट हो सक सेट है तो फिर किसी चीज़ का भी सेट हो सकता है, नंबर्स का सेट हो सकता है, मैट्रिसेस का सेट हो सकता है और फंक्शंस का भी सेट हो सकता है। Forms group with respect to binary operation star on G if. Binary operation क्या होता है, एक फंक्शन होता है जी क्रॉस जी से जी पे, जिसमें क्या होना चाहिए, F of X comma Y G में बिलोंग होना चाहिए। इसी को हम बोलते हैं बाइनरी ऑपरेशन और इस फंक्शन को हम जो है डिनोट कर देते हैं स्टार से, ठीक है। और इसी को जो है यहाँ पे एफ इस तरह से लिखे हुए थे, इसको हम क्या करते हैं बीच में लिख लेते हैं एक्स स्टार वाई। तो ये एक नोटेशन है, जिस तरह से ये फंक्शन का नोटेशन इस तरह से हम यूज़ करते हैं, उसी तरह से एफ की जगह पर हमने स्टार पुट कर दिया और यहाँ पे स्टार को हमने इस तरह से लिख लिया। ये सब चीज़ें इक्वल हैं, ठीक है। और जब हम रिंग में बात करते हैं तो वहाँ पर हम इसी स्टार को प्लस और डॉट से डिनोट कर देते हैं। तो यहाँ पे स्टार ही लेकर चलेंगे तो ये हमारा बाइनरी ऑपरेशन होगा कि अगर एक्स स्टार वाई जो है वो जी में बिलोंग कर जाए। सबसे पहला क्या होना चाहिए कंडीशन, स्टार क्या होना चाहिए, एसोसिएटिव होना चाहिए। एसोसिएटिव मतलब A star B star C is equals to A star B A star B star C, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑपरेशन होता है ये वाला डिवीजन वाला, ये ऑपरेशन हमारा एसोसिएटिव नहीं होता है, ठीक है। जैसे एक example के लिए हम देख लेते हैं, स्टार हमने इसको ले लिया और हम क्या करते हैं टू डिवाइडेड बाई टू, ठीक है, और यहाँ पे ये टू, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, पहले हमने इसके ऊपर ऑपरेट किया तो ये हो जाएगा वन, ठीक है, और ये आ जाएगा इस तरह से, और इसको हम लिख लेंगे वन बाई टू, ठीक है। और इसको अगर हम लिखें इस तरह से टू, पहले इसके ऊपर ऑपरेट किया बी और सी पे, तो ये हो जाएगा हमारा वन और ये आ जाएगा टू, और ये इक्वल नहीं है, ठीक है। तो एसोसिएटिविटी ये हमारा होल्ड करना चाहिए, तो ज़रूरी नहीं कि कोई ऑपरेशन जो है वो एसोसिएटिव हो। अब बात करते हैं उसके बाद में आइडेंटिटी की। आइडेंटिटी क्या होगा, A star E is equals to E star A is equals to A for all A belongs to G. यानी एक ऐसा एलिमेंट मिलना चाहिए जो कि अगर हम उससे ऑपरेट करें किसी भी एलिमेंट को, जी के किसी भी एलिमेंट को, तो हमें ए मिल जाए। अब यहाँ पे देखो, अगर जी कोई भी सेट है, ठीक है, तो अगर सेट के एलिमेंट्स बदलेंगे तो उसकी आइडेंटिटी भी बदल जाती है, ऑपरेशन बदलता है तब भी आइडेंटिटी बदल जाती है, ठीक है।
जैसे example के लिए अगर हम power set of natural number लें, ठीक है, ये भी एक सेट है नेचुरल नंबर के सबसेट्स का। अब यहाँ पे अगर मैं ऑपरेशन को ये ले लेता हूँ सिमेट्रिक डिफरेंस, तब तो इसमें आइडेंटिटी क्या आ जाएगी, ई हमारा आ जाएगा फाई। और अगर हम इसमें ऑपरेशन ले लेते हैं इंटरसेक्शन का, तो आइडेंटिटी हमारी आ जाएगी नेचुरल नंबर। और अगर यहीं पे हम ऑपरेशन ले लेते हैं यूनियन का, तो आइडेंटिटी डज नॉट एग्जिस्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने सेट एक ही लिया, उस पर अलग अलग ऑपरेशन लिए, तो आइडेंटिटी चेंज भी हो सकती है और एग्जिस्ट नहीं भी कर सकती है। तो अगर कोई सेट दिया हो, ठीक है, तो उस पर हम पहले ये देखेंगे कि उसमें ऑपरेशन क्या दे रखा है। और इसी तरह से अगर हमारा सेट जो है चेंज होता है, ऑपरेशन अगर हमारा सेम रहे तब भी हमारी आइडेंटिटी चेंज हो जाती है। जैसे कि अगर हम सेट ऑफ मैट्रिसेस की बात करें, ए बी सी डी, इस तरह की ये मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स का कलेक्शन है टू क्रॉस टू की, इसमें आइडेंटिटी क्या आएगी वन ज़ीरो ज़ीरो वन। लेकिन अगर हम यहीं पे ये हमारा सेट है ना, इसी का अगर एक सबसेट ले लें जिसमें हमारा जिसमें हमारे किस तरह के एलिमेंट्स होंगे, ए ए ए और ए, इस तरह से, यानी सारे एलिमेंट्स सेम हो जाएं, तब इसमें आइडेंटिटी क्या आ जाएगी हमारी, इसमें आइडेंटिटी आ जाएगी हमारी one by two one by two one by two one by two. अब यहाँ पे देखो ये भी मैट्रिक्स है, ये भी मैट्रिक्स है, ऑपरेशन सेम है, लेकिन आइडेंटिटी बदल गई। ऑर्डिनरी मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन लेंगे, ठीक है, लेकिन आइडेंटिटी दोनों में अलग आ रही है। तो ये भी मुमकिन है कि अगर group जो है यानी ये सेट जो है ये अगर हमारा सेम भी हो, ऑपरेशन भी सेम हो, तो ज़रूरी नहीं कि आइडेंटिटी सेम आए। यानी कि अगर सेट केवल चेंज हो जाए, ऑपरेशन सेम हो, तो आइडेंटिटी भी चेंज हो सकती है और इस ये नहीं भी चेंज हो सकती है। तो group बनाने के लिए आइडेंटिटी एग्जिस्ट करना चाहिए। उसके बाद में आते हैं तीसरे नंबर पे, यहाँ पे क्या है, इनवर्स एग्जिस्ट करना चाहिए। A belongs to G, there there exist corresponding A prime belongs to G such that A star A prime is equals to A prime star A is equals to E, ठीक है। अब यहाँ पे E जो है ना, ये ये वाली आइडेंटिटी है। अब अगर हमने यहाँ पे अभी हमने देखा कि जब हमने सेट चेंज किया, मैट्रिक्स का था, उसका हमने जब सबसेट लिया तो आइडेंटिटी हमारी ये हो गई, ठीक है। और अगर हम यही वाला सेट लेके चलेंगे तो आइडेंटिटी यहाँ पे जो हम यूज़ करेंगे वो यही वाली यूज़ करेंगे, और अगर सेट ऑफ ऑल मैट्रिसेस वाला लेकर चलेंगे ये वाला, तब हम आइडेंटिटी इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इन्वर्स मिलना चाहिए। अब यहाँ पे हमने जो जो पावर सेट लिखा था पावर सेट में ये सिमेट्रिक डिफरेंस है, इसमें आइडेंटिटी हमारी क्या है, फाई, और हमारा इसमें जो इन्वर्स एग्जिस्ट करेगा वो हर एक एलिमेंट का सेल्फ इन्वर्स होगा, यानी कि एक्स इन्वर्स क्या आएगा, एक्स आएगा। ये तो हमारा group बना लेगा पी एन जो है वो इसके रिस्पेक्ट में। लेकिन जब हम इंटरसेक्शन में देखते हैं तो आइडेंटिटी हमें क्या मिलती है, नेचुरल नंबर। तो हम क्या कोई ऐसा एलिमेंट हमें मिल जाएगा जो नेचुरल नंबर पूरा दे दे, यानी एक्स के लिए हमें क्या वाई लेना चाहिए, तो हमें कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि हम यहाँ पे अगर वाई नेचुरल नंबर भी पुट कर दें तब भी हमें एक्स ही मिलने वाला है, नेचुरल नंबर हमें कभी नहीं मिलेगा। तो ये हमारा group नहीं बनाएगा, इसमें आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं करती, ये भी हमारा group नहीं बनाएगा, तो सिर्फ और सिर्फ ये group बनाएगा। सिमेट्रिक डिफरेंस, तो इन्वर्स एग्जिस्ट करना चाहिए, आइडेंटिटी एग्जिस्ट करनी चाहिए, एसोसिएटिविटी होल्ड करनी चाहिए और बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। अगर हमें किसी भी जो है प्रूफ करना है कि ये हमारा group नहीं है तो हम सिर्फ एक ही चीज़ जो है डिस्प्रूव कर देते हैं। जैसे यहाँ पे आइडेंटिटी एग्जिस्ट कर रही है नेचुरल नंबर में, यहाँ पे इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, तो हम यहाँ पे डायरेक्टली लिखेंगे एग्जाम में भी कि इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा है और हम उसका काउंटर example देंगे। यूनियन के लिए यहाँ पे आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं कर रही तो हम डायरेक्टली यही वाली प्रॉपर्टी लिखेंगे, हमें ज़रूरी नहीं कि क्लोज्ड प्रूफ करें और फिर एसोसिएटिव प्रूफ करें फिर उसके बाद में हम आइडेंटिटी लिखें, हम डायरेक्टली ये वाली प्रॉपर्टी इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन जब हम किसी को group प्रूफ करते हैं ना तो हमें सबसे पहले प्रूफ करना होगा कि ये बाइनरी ऑपरेशन है, एसोसिएटिव है, फिर आइडेंटिटी पर आएंगे। आइडेंटिटी जब मिलेगी तब हमें इन्वर्स की बात कर सकते हैं, जब अगर आइडेंटिटी नहीं मिलेगी तो हम इन्वर्स की बात भी नहीं कर सकते, ठीक है। अब यहाँ पे example ले लेते हैं। example हमारा किस तरह से, R प्लस डॉट, जहाँ पे R प्लस हमारा क्या है, इंटरवल है जीरो कॉमा इन्फिनिटी का, यानी सारे पॉजिटिव नंबर्स, और जो स्टार दे रखा है वो हमारा डॉट दे रखा है। दो एलिमेंट अगर हम R प्लस में लेते हैं तो ए हमारा ग्रेटर देन जीरो होगा, बी भी हमारा ग्रेटर देन जीरो होगा, और दोनों को अगर हम प्रोडक्ट निकालें तो ए बी ये भी हमारा ग्रेटर देन जीरो होगा, और अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो यानी ये आर प्लस में होगा। तो आर प्लस हमारा क्या हो गया, क्लोज्ड हो गया। क्लोज्ड और बाइनरी ऑपरेशन जो है वो एक ही चीज़ है अगर हम group प्रूफ कर रहे हैं तब। लेकिन जब हम subgroup या जो है सब स्पेस प्रूफ करते हैं तो वहाँ पे अलग चीज़ है, यानी कि वहाँ पे बाइनरी ऑपरेशन तो हमारा group पे जो दे रखा है वही है, लेकिन हमें सब स्पेस में क्लोज्ड प्रूफ करना होता है। यहाँ पे हम अगर क्लोज्ड प्रूफ कर देंगे तब हम कह देंगे यही बाइनरी ऑपरेशन है, ये जो डॉट है। अब यहाँ पे पहली प्रॉपर्टी क्या आती है, एसोसिएटिविटी की। ए बी सी ये हमारे सारे पॉजिटिव नंबर्स हैं, और ऑर्डिनरी मल्टीप्लिकेशन जो है वो किसी भी नंबर्स का सेम ही रहता है, चाहे उसको हम किसी तरह से भी मल्टीप्लाई करें। जैसे यहाँ पे टू थ्री फोर, इसका क्या आएगा, टू इंटू ट्वेल्व और ये ट्वेंटी फोर, ठीक है। और इसको अगर हम इस तरह से भी मल्टीप्लाई करें तो ये क्या आ जाएगा, six into four into twenty four, same आ गया। तो एसोसिएटिविटी तो होल्ड कर जाएगी। अब हम बात करते हैं आइडेंटिटी की। आइडेंटिटी इसमें क्या होगी, आइडेंटिटी हमारी किस तरह से होगी, A dot E is equals to A, E dot A implies E is equals to one. यहाँ पे ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा तो ई हमारा क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। इनवर्स की बात करते हैं, इनवर्स हमारा क्या होगा, हमने कोई भी एलिमेंट लिया आर प्लस में, let there exist A prime, इसको हमने मान लिया ये इनवर्स है, ठीक है। तो अगर हमें इनवर्स वगैरह कुछ निकालना होता है या आइडेंटिटी फाइंड आउट करनी होती है तो हम आइडेंटिटी को ई मान लेंगे और उस पर जो ऑपरेशन दे रखा है उसको हम सिंप्लीफाई करके ई की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे इनवर्स के लिए हम इसको ए प्राइम मान लेंगे, ठीक है, और ए प्राइम की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। तो A into A prime, identity हमारी क्या दे रखी है, वन दे रखी है, तो A into A prime is equals to one, तो ए प्राइम हमारा क्या आ जाएगा, वन बाई ए। और ए प्राइम को हम कभी कभी ए इनवर्स से भी डिनोट करते हैं, तो A inverse is equals to one by A, तो ये हमारा इनवर्स भी एग्जिस्ट कर गया। तो ये हमारा आर प्लस डॉट जो है वो क्या हो गया, एक group हो गया। अब यहाँ पे देखो ये हमारा group फॉर्म कर रहा है आर प्लस डॉट, लेकिन अगर हम यहाँ पे सेट ये एक्सटेंड कर दें, यानी आर ले लें, आर इंटू डॉट, तब ये group नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा, क्योंकि ज़ीरो का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। आर प्लस ये group बना लेगा, यहाँ पे आर प्लस ये प्लस एडिशन के रिस्पेक्ट में ये group नहीं बनाएगा, यहाँ पे ये group नहीं बनाएगा, ये बना लेगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सेट सेम है, ऑपरेशन चेंज कर रहे हैं तो group नहीं बना रहा है। यहाँ पे एडिशन के रिस्पेक्ट में क्यों नहीं बनाएगा, क्योंकि यहाँ पे ए का इनवर्स नहीं एग्जिस्ट करेगा। ए का इनवर्स क्या आएगा, माइनस का ए, और इसमें कोई आर प्लस में कोई भी निगेटिव नंबर है ही नहीं जो इसको ज़ीरो कर दें, और ज़ीरो भी नहीं है, आइडेंटिटी भी एग्जिस्ट नहीं कर रही है, ठीक है। तो पहले हम आइडेंटिटी की ही बात करेंगे। यहाँ पे आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं कर रही है, आइडेंटिटी नहीं है तो हमारा ये group नहीं बनाएगा। यहाँ पे देखो हमने सेट एक्सटेंड कर दिया, ऑपरेशन सेम रखा, तब भी ये group नहीं बना रहा है, क्यों, जीरो का इन्वर्स नहीं एग्जिस्ट करेगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्लस रखा हमने, सेट चेंज कर दिया तो ये हमारा group बना रहा है। तो इस तरह से ऑपरेशन और सेट्स पे हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।